एक खाने का चम्मच जो है नमक हम इसमें डाल देंगे पानी में। ये आधा किलो राइस है, बासमती चावल हैं ये, नॉर्मल जो चावल होते हैं। और इसके साथ ही तकरीबन एक खाने का चम्मच ही घी ले लें या ऑयल ले लें, वो आप डाल दें इसमें। अच्छी तरह हिलाएँ, जब पानी उबले तो हमने इसमें चावल डाल देने। चावल आपके अच्छे तकरीबन आधा घंटा भिगे होने चाहिए। ये तकरीबन 80 परसेंट चावल हमारे पक चुके हैं, इसे अभी हम दम लगाएँगे। और इसके ऊपर आपने तकरीबन घी लगाना है, ऑयल भी लगा सकते हैं आप, घी भी लगा सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। हल्का हल्का सा ऑयल लगा लें या घी लगा लें। यहाँ पे तकरीबन लहसुन का जो पेस्ट है हमने हल्का सा सोते करना है और इसमें मटर डाल देने हैं। इनको ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ सोते करना है हमने, ताकि इसका टेस्ट जो चेंज हो जाए, कच्चापन जो मटर का होता है वो चेंज हो जाए। और हमने चावलों के ऊपर डाल देना है इनको। ये मटर बॉयल किए हुए हैं। यहाँ पे हस्बे ज़रूरत हमने वाइट पेपर लेनी है। आपने स्पाइसी करना है तो आप ज़्यादा डाल दें। और इसके साथ ही हम चिकन पाउडर लेंगे। नमक हमने कम रखना है, चिकन पाउडर ज़्यादा डालेंगे। और हल्का सा नमक भी डालेंगे ताकि थोड़ा टेस्ट आ जाए। अब इनको मिक्स कर देंगे, आराम आराम से मिक्स करें, चावल टूटे नहीं। ये हमारे मटर राइस बिल्कुल तैयार हैं, रेडी हैं। फाइव स्टार रेस्टोरेंट में बिल्कुल ऐसे ही तैयार किए जाते हैं। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के लिए फिर मुलाकात करेंगे। अल्लाह निगहबान।